अच्छा लगता है तो हमारे इस चैनल को भी सब्स्राइब करके ज़रूर जाइएगा ब्लेक स्नेक मोन 2006 में रिलीज हुई एक डार्क ड्रामा मूवी है जिसके स्टार्टिंग में हम एक कपल रे और उसके बॉइफ्रेंड रोनी को देखते हैं जो कि मूवी की शुरूआत में ही बहुत पेशिनेटली इंटिमेट हो रहे थे और इसका एक करण ये भी था कि रोनी आर्मी सर्वीसेस में था और अगले दिन उसे अपनी डूटी करने के लिए जाना था रे अपनी गल्फरेंड के लिए बहुत प्रोटेक्टिंग था और वो ये बिल्कुल भी नहीं चाता था कि कोई उसके गल्फरेंड के साथ में इंटिमेट हो या फिर और कुछ करे अब अगले दिन रोनी अपनी डूटी के लिए निकल रहा था और वो रे से कहता है कि वो अपनी आणटी के घर चली जाए लेकिन वो महापर जाने से मना कर देती है और वहीं पर रोने लगती है चुकि वो ये नहीं चाहती थी कि रोनी उसे छोड़ कर जाए फिर रोनी उसे शान्त करता है और उसे अपनी ही जैसी मेचिंग घड़ी देता है और कहता है कि जब भी घड़ी बीप करेगी वो दोनों अकेला मैसूस नहीं करेंगे जिसके बाद में रोनी रे को एक किस करके चला जाता है रोनी के जाने के बाद में अगले सीर में हम देखते हैं कि रे सेक्स एडिक्ट हो चुकी थी और इसलिए वो अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पा रही थी अपनी इस एडिक्शन को पूरा करने के लिए एक दूसरे आदमी के साथ में इंटिमेट होती है और ये आदमी उसके साथ में इंटिमेट होने के बाद में उससा सलग पर छोड़कर चला जाता है फिद रे जब उठकर आगे जाती है तो उसे अपनी मा रास्ते में मिलती है और उसे टोकती है क्योंकि उसकी मा को रे की हालत और सेक्स एडिक्शन के बारे में पता था अब यसी नहीं पर कट होता है और ती और ड्रक्स ले रही थी और नशे की हालत में वो दूसरे आदमियों के साथ में इंटिमेट भी हो रही थी तब ही रोनी की दी हुई गड़ी बीप करती है लेकिन उसे रोनी की कोई भी परवा नहीं थी वो बस रोनी को चीट कर रही थी रे पाटी के बाद में वही पर सो जाती है और उसके सबी फ्रेंड्स वहाँ से चले जाते है तब ही वहाँ पर रोनी का फ्रेंड रे को वहाँ से अपनी कार में ले जाता है और वो अपनी कार में ही उसका फाइदा उठानी की सोचता है लेकिन रे उसे ये कह देती है कि उसकी ताकत रोनी से आदिव नहीं है जिससे की रौनी के फ्रेंड को उस पर बड़ा गुस्ता होता है और वो गुस्ते के मारे रे को अपने कार से मरने के लिए बाहर फेक देता है इधर अगले सुबह लाजारस अपनी वाइफ के कपड़े कच्रे में फेक रहा था वो तब ही उससे सड़क पर रे बड़ी हुई मिलती है जिसके शरीर पर चोटके निशान थे और वो बहुत ज़्यादा कैल थी लाजारस उसे अपने गर पर ले आता है और फिर जब रे को होश आता है तो लाजारस को वही आदमे समझती है जिसके साथ में वो पिछली रात को सोई थी और फिर से उसके साथ में इंटिमेट होने को बोल रही थी लेकिन लाजारस एक बहुत अच्छा आदमी था वो उसे बताता है कि वो कोई और आदमी है जिसके बाद में वो उसके लिए कुछ दवाये लेने के लिए चला जाता है और मेडिकल शॉप की उनर लजारस को पसंद करती थी और वो लजारस से मेडिसीन के पेसे भी नहीं लेती है यहाँ पर रेस अपना देखती है कि कोई आदमी उसके पास आ रहा है और उसके साथ में इंटिमेट होने के कोशिश कर रहा है लेकिन इतने में लजारस महाँ पर आ जाता है और उसे नीन से जगाता है वो नीन से जाकते ही रे लजारस को ही किस करने लगती है लेकिन लजारस खुदकूफ से छुड़ा कर बार निकल जाता है और वही सोचता है कि वो किस पागल लड़की को अपने घर पर ले आया है उसे लगता है कि रे को बड़ी गर्मी चड़ी हुई है और वो उसकी गर में उतारने के लिए कुछ सोचता है वो वापस अपने गर में जाकर फ्रेज में से बरफ लाता है और से बाथटब में डालकर रे को उस बरफील बाथटब में लिटा देता है और रे बार बार टायरन का नाम ले रही थी और ये वही टायरन था जिसने रोनी के जाने के बाद में रे के साथ में सिक्स किया था लजारस टायरन को ढूंता है और उसके घर पर पोच्छता है जहाँ पर टायरन उसे बताता है कि रे एक सिक्स एडिक्ट है और इधर लजारस के घर पर रे लजारस के घर से भागने की कोशिश कर रही थी लेकिन उसके भागने से पहले ही लजारस उसे पकड़ लेता है और उसे उठा कर वो वापस उसे अपने घर में ले आता है जहां पर रे उसके साथ में इंटिमेट होने को बोलती है लेकिन वो ऐसा नहीं करता क्योंकि वो एक बहुत अच्छा अदमी था वो उसे बिस्तर सही बांदेने की सोचता है क्योंकि वो यह चाता था कि वो रे को ठिक कर पाए और इसलिए वो इस्टोरूम में से मोटी सी चेहन लेने के लिए चला जाता है फिर अगले सूपर जब रे की नित खुलती है तो लजारस से पूचती है क्योंकि रे दीरे दीरे नशे में से बाहर आ रही थी और अब अपने पूरा खोश आवाज में थी लजारस उसे बताता है कि वो यहाँ पर पिछलेंग दो दिनों से है और जब वो उसे मिली थी तो उसकी हालत बहुती जाला कहराब थी फिर रे लजारस से उसकी हिल्प करने के लिए उसे थैंक्यू बोलती है और ये भी कहती है कि उसके पास में उससे देने के लिए कुछ भी नहीं है जिस पर लजारस जवाब देता है कि उससे उसके मदद के बदले में कुछ भी नहीं चाहिए फिर रे वहाँ से जाने की सोचती है लेकिन जब वो अपना कंबल आटाती है तो उसे पता चलता है कि वो एक मोटी सी चेन से बंध हुई है इससे गुस्से मेरे लजारस पर बहुत चिलाती है वो लजारस उसे कहता है कि उसने उसे चुआ तक नहीं है बलकि उसने तो बस उसके घाव ठीक किये है रे का कहना था कि वो अब पुरी तरह से ठीक हो गई है और यहां से जाना चाती है और वो उसे छोड़ देने के लिए भीक मांग रही थी लेकिन लजारस का कहना था कि वो फिर से आज़ाद होकर किसीने किसी के साथ में इंटिमेट होगी और रे का फिर से यही हाल होगा रे भागने की पूरी कोशिश करती है लेकिन चेन बहुती जादा मजबूत थी वो नहीं भाग पती और अब लजारस उसके लिए खाना बनाता है और उसे खाने के लिए ओफर करता है और धीरे धीरे समय बीटता जाता है रे कई बार लजारस को सेडियूस करती है ताकि वो यहां से निकल सके लेकिन वो रे के इस जहां से में नहीं आता है फिर एक दिना में देखते हैं कि रे सोफे पर बेटकर लजारस को कहती है कि वो उसकी होटनेस से उसे बरबात करतेगी लेकिन लजारस उसका कोई भी जवाब नहीं देता और वो उसके लिए ढंके कपले लेने के लिए मारकेट चला जाता है जिसके बार में रे यहाँ पर अंदर भागने की कुशिश करती है फिर लजारस के जाते ही उसके खेट में काम करने वाला एक टीनेज लड़का उसे बुलाने उसके घर पर आता है उससे महाँ पर लजारस नहीं मिलता लेकिन उसे रे महाँ पर दिख जाती है जो की बंदी हुई थी वो लडगा जैसे ही गर में आता है रे उस पर टूट पड़ती है और अपने कप्ले उतार कर उस लड़के के सांथ में इंटिमेट हो जाती है अब लजारस जब अपने गर पर वापस आता है तो दोनों को एक सांथ पाता है और इससे गुसे में आकर वो उस लड़के को घर से भगा देता है लेकिन लजारस को भी पता था कि उस लड़के के कोई गलती नहीं है बलकि रे ही जब प्रजस्ति उसका साथ में इंटिमेट हुई होगी अब एक दिन हम देखते हैं कि लजारस का एक फ्रेंड उसका घर में आया था उसे घर में नहीं जाने दे रहा था क्योंकि उस सब पता था कि रे उसे भी सीडोस करने की कोशिश करेगी लेकिन इमोशनल होकर लजारस उसे सब कुछ बाता देता है कि कैसे उसस सडख से एक दिन नेकड लड़के मीली थी लजारस की यह स्टोरी सुनने के बाद में उसका friend भी confuse था क्योंकि लजारस अगर चाता तो वो रोज उसका मजा ले सकता था लेकिन लजारस उसके स्पागलपन को ठीक करना चाता था और इसलिए लजारस का friend भी उसके मदद करने के लिए राजी हो गया था वो घर में देखता है कि रे बिना कपलों के बेटी है लेकिन वो इस बार उसे सीडियूस नहीं कर रही थी चुकि अभी अभी वो उस लड़के के साथ में इंटिमेट हुई थी अब मुवी रे के बॉइफरेंड रोनी पर आ जाती है जो कि वापस आ गया था वापस आकर उसे रे कहीं भी नहीं मिलती और उसका वही फ्रेंड जिसने रे को फेका था वो उसे बताता है कि शायद रे कहीं पर भाग गई होगी चुकि वो किसे ने किसी लड़के के साथ में इंटिमेट होती रहती है जिससे की रोनी को बड़ा गुस्सा आता है और वो अपनी फ्रेंड की बहुत बिटाई करता है इधर हम देखते हैं कि रे साफ सुत्र कपड़े में थी और लाजारस ने उसे खूल दिया था लाजारस उसे भी मॉल ले गया था जहां पर उसकी मुलाकात फिर से उसकी माँ से होती है वो उसकी माँ से मॉल में भी जगड़ा करती है क्योंकि उससे ये लग रहा था कि उसे सेक्स अडिक्ट पनाने में उसी का हाथ है चुकि जब वो छोटी थी तो उसके सोतल पिता ने उसके साथ में कई बार रेप किया था और उसकी माँ उसे बचाने के बचाए दूसरे रूम में चली जाती थी और इसी सदमे के कारण वो कभी भी ठीक से अपनी माँ से बात नहीं करती है उन दोनों की बहुत बढ़ गई थी और तब हमापर लजारस आता है और वो रेख को उठाकर अपने साच में फिल से अपने घर ले जाता है रेख को घर लाने के बाद में लजारस रेख को गिटार प्ले करना सिखा रहा था और वो उसे गाना सुनाता है जिस गाने का नाम था बलेक स्नेक मोन और यही इस मूवी का टाइटल भी है लेकिन तब ही महाँ पर रोनी पहुच जाता है वो लजारस पर ये इल्जाम लगाता है कि उसका रे के साथ में कोई अफेर है जिसके जवाब में लजारस उससे कहता है कि उसने कभी भी उसकी गल्फरेंड रे को टच भी नहीं किया है रे की आज जो हालत है वो उसके बच्चपन में हुई एक गंबिर गटना के कारण हुई है लेकिन अब रे भूद बदल चुकी है रोनी को भी अब रे में बदलाव नजर आ रहे थे और इसलिए वो लजारस से माफ़े भी मांगता है जिसके बाद में हम देखते हैं कि रोनी और रे दोनों आपस में शादी कर रहे हैं जहांपर लजारस और मेडिसीन स्टोर वाले लिडी दोनों साथ में थे फिर इस मूवी के आगरी सिन में हम रोनी और रे को कार में देखते हैं जहांपर रे अजनबी जैसे भीयो कर रही थी और उसे फिर से सेक्स एडिक्शन हो रहा था फिर वहीं रोनी को कार में ही पेनिक अटेक आता है लेकिन हम यह देखते हैं कि RAY अपने एडिक्शन को कंट्रोल कर लेती है और वोसे कंट्रोल करके रोनी को भी समाल रही थी और इसी के साथ में ये मूवी यह पर एंड हो जाती है दोस्तो ये मूवी रे नाम की एक ऐसी लड़की के बारे में है जिसके बचपन में उसका सोतले पिता नहीं उसके साथ में रेप किया और उसका असर उसके दिमाग पर ये हुआ कि वो एक सेक्स एडिक्ट बन गई थी लेकिन लाजारस को जब वो मिली तो लाजारस ने उसका फाइदा नहीं उटाया बलकि उसके इस बिमारी को ठीक करने में उसकी मदद की फिर अंत में देखने हैं कीरे और उसका वोईफरेंड नहीं चादी कर लेते हैं और लाजारस को भी अपनी चीट करने वाली वाइफ से चुटकार मिलता है और वो उस मेडिकल स्टोर वाली से भी शादी कर लेता है I hope दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रू पसंदा होगा वीडियो कर पसंदा हो तो लाइक और कमेंट ज़रू करिएगा और अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब पर के जरू जाईएगा क्योंकि हम जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ